हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई राजस्थानी रेसिपी के साथ काचर का अचार नए तरीके से। तो देखिए, काचर का अचार नए तरीके से बनाने के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और रेसिपी को ज़रूर लाइक भी करें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी करें। तो देखिए, काचर का अचार बनाना बहुत आसान है, बट बहुत अलग अलग तरीके से बनाते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो शेयर किया है, वो भी बहुत लोगों ने उसको अच्छा रेस्पॉन्स दिया है। तो ये रेसिपी मैं आपके लिए वापस नए तरीके से और काचर का अचार हम कैसे बनाते हैं वो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, वो पहले वाली रेसिपी आप देखिए, उसका अचार का तरीका अलग है और ये अचार बनाने का तरीका एकदम डिफरेंट है। तो देखिए, छोटे छोटे काचर लिए, इनको हमने वॉश कर लिया है, कॉटन क्लॉथ से पोंछ लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, मैं आधा के जी के लगभग ये मैंने काचर लिए हैं और इसके अंदर हम ऊपर वाला पोर्शन होता है उसको कट कर देंगे। और ये दिखने में पहले से ही हमें लग रहा है कि मीठा है, क्योंकि इसकी देखिए रात दिन हम अचार डालते हैं, सब्जी बनाते हैं ना, तो हमें नॉलेज है कि किस टाइप से। और फिर भी हमें क्या करना है, अंदर की जो ये सीड्स होते हैं ना, बीज, इनको चख लेते हैं। अगर ये कड़वे हैं तो आप इनको यूज़ मत लीजिए और कड़वे नहीं हैं तो इनको यूज़ लेना है। तो देखिए, इसको हम इस टाइप से पीसेस में कट कर देंगे। देखिए, बिल्कुल भी छिलका है जो वो पील नहीं करना है, उतारना नहीं है आपको, छिलके सहित ही। जैसे हम केरी का अचार कैसे बनाते हैं, केरी को तो फिर भी हमें मार्केट से कटवा के लाना पड़ता है और ये वाला अचार एकदम आसानी से बन जाता है। देखिए, टेस्ट किया है, एकदम मीठा है और लगभग सारे मीठे ही निकलेंगे, मुझे ऐसा लग रहा है जहाँ तक। तो इस टाइप से हम ये सारे जो काचर है ना, इनको हम कट करते रहेंगे और लंबी लंबी स्लाइस में इस टाइप से कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो पसंद आता है ना, चैनल को ज़रूर ज़रूर लाइक करना, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना और अपने प्यारे कमेंट भी ज़रूर करना। तो देखिए, मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपके प्यारे प्यारे कमेंट से और रेसिपी लाइक करने से मुझे भी बहुत अच्छे से मोटिवेशन मिलता है। तो देखिए, इस तरीके से हमने सभी को कट कर लिया है और इस टाइप से हम ये छिलके के साथ में कट करना है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, इस टाइप से इसको कट करते जाएंगे और टेस्ट भी करते रहना है फ्रेंड्स। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आपने अगर टेस्ट नहीं किया है ना तो अचार बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, क्योंकि अगर तीन चार पीसेस में कड़वे आ गए ना तो अचार का पूरा का पूरा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो देखिए, बड़े बर्तन में मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें देखिए हम मिर्च मसाले डालेंगे। इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच भर के एक लाल मिर्ची का डाला है और वापस एक चम्मच भर के मैं इसमें और लाल मिर्ची का डाल रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स हम आधा के जी के लगभग अचार बना रहे हैं तो अचार थोड़ा तीखा चटपटा होता है ना, तभी अच्छा लगता है। अब इसमें मैंने वापस एक बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें सौंफ डाला है। आप इसको चाहे तो सौंफ को और साबुत धनिए को रोस्ट करके भी इनको पीस के भी डाल सकते हैं, बट मैं इसमें साबुत ही डाल रही हूँ, मुझे खड़े मसाले अच्छे लगते हैं। अब इसके अंदर मैंने कलौंजी डाली थी वन फोर चम्मच जितना। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये जो मार्केट वाला मसाला है ना, वो मैंने इसमें डाला है। आप अगर मार्केट वाला नहीं डाल रहे हैं तो इसमें पीली सरसों डालिए और साथ के अंदर थोड़ा पिसी हुई राई डाल दीजिए, जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाए। नहीं तो आप गांधी वाला मार्केट के मसाला आता है वो डालिए, उससे और इसका टेस्ट अच्छा बढ़ जाएगा। अब इसमें हम नमक अपने स्वाद अनुसार डालेंगे। और नमक फ्रेंड्स थोड़ा सा तीखा डालते हैं ना तो अचार का स्वाद बढ़ जाता है। बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना, वरना कड़वा हो गया तो हम बिल्कुल भी खा नहीं पाएँगे और कम होगा तो फिर भी चल जाएगा। तो देखिए मिर्ची का और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें मैंने आधा चम्मच इतना हल्दी पाउडर डाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप मेथी दाना पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ी सी इसमें मेथी दाना डाली, ज़्यादा नहीं डालना है और नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। जैसे एक चम्मच भर के ही मेथी दाना डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। अब देखिए मैंने इसमें कच्ची हींग पाउडर डाला है। कच्चा हींग पाउडर डालने से इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये हमारे देसी rajasthani kachar का अचार है फ्रेंड्स, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है और बहुत यम्मी लगता है। और आप इसको पराठे के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी खाएं, स्वाद में चार चांद लग जाते हैं। अब देखिए मैंने इसमें मुझे मिर्ची पाउडर थोड़ा कम लगा था तो मैंने एक चम्मच भर के इसमें और डाला है। अब हम एक पैन के अंदर ऑयल गर्म करेंगे। फ्रेंड्स, ऑयल को अच्छे से गर्म करना है। अगर आप सरसों का ऑयल पसंद करते हैं तो आप वो गर्म कीजिए, नहीं तो आप जो जनरली आप जो घर पे रेगुलर यूज़ करते हैं वो ऑयल को अच्छे से एकदम बढ़िया से गर्म करना है, जलाना नहीं है, गर्म करना है। हल्का सा इसमें सौंफ डाल के देख लीजिए, आपको लग जाएगा कि भाई तेल जैसे हम सब्जी छौंकते हैं कैसे होता है। उसके बाद के अंदर एकदम ठंडा कर लीजिए, गर्म नहीं रहना चाहिए, ठंडा करके ही हमें डालना है। अब और उसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, ये हम जो अचार बना रहे हैं ना, ये लंबे समय तक चल जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बट मैं जैसे बता रही हूँ वैसे आप ज़रूर बनाएं। अब इसके अंदर ऊपर है ना, हमें ऊपर तक अचार इसको रखना है। और उससे पहले हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमने ये अचार डाला है ना, इसको कम से कम तीन तीन घंटे तक ऐसे ही रहने दीजिए, तीन से चार घंटे, जिससे क्या है कि इसमें सारे जो भी मसाले हैं ना वो अच्छे से जो काचर के साथ में सेट हो जाएंगे। उसके बाद में हमें इसमें तेल डालना है और उसके ऊपर जालीदार या कोई कॉटन क्लॉथ से ढक देना है। और इसको आप चाहें तो आपकी धूप आती है तो आप ऑयल देखिए ऊपर तक रखना है और दो दिन तक इसको धूप में भी रखिए, जिसमें इसमें क्या है कि अचार एकदम अच्छे से रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अचार बना दिया है पूरा ऑयल अच्छे से। अगर फिर भी आपको लगता है तो आप अचार को आ, कांच की जार में डालकर फ्रीज में भी रख सकते हैं और बाहर भी रखिए, बिल्कुल भी खराब। तो देखिए इस प्रकार हमने rajasthani kachar का तीखा चटपटा टेस्टी अचार बना लिया है। तो रेसिपी आपको पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना और रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल भी।